खबर है भिलाई से जहां श्री राम जन्मोटसव समीती भिलाई एवं जीवान आनन फाउंडेशन द्वारा 15 दिसंबर सी श्री राम यग ग्यान कथा एवं श्री लक्षमी नरायन महा यग्या कारिक्रम आयोजित किया जा रहा है आयोजिन में राश्य संत्परम पूजे चिम्निया नन बापू अपने मुखार विन से कथा वाचन करेंगी आयोजिन की शुर्वाद 14 दिसंबर को भवे कलश यात्रा से की जाएगी जिसमें लगभग 3,000 से अधिक महिलाएं सिर्फ पर कलश धारन कर खुर्सी पार शेत्र का भ्रहमन करेंगी कलश यात्रा में महराश एवा मोडीसा की बैंड पार्टी सहीत तीरूपती बालाजी मंदिर के वादे कलाकार भी शामिल होंगे साथ ही साथ कलश यात्रा में विभिन जहांकिया भी शामिल होंगे कारेकरम को लेकर पत्रकार वारता में श्री राम जन मौतसव समीती की ओर से चनना केश वुलूव अन्ने पदादिकारियों ने आयोजित आयोजन की विस्तरित जानकारी दी उन्होंने बताए कि यहाँ आयोजन दशेरा मेदा अन्श्री राम चोंग खुरसी पार में हो रहा है जिसमें 15 दिसंबर से 23 सिप्तमबर तक राश्चिस संचिम्निया नन स्वामी अपने मुखार विन्स से कथा वाचन करेंगे आयोजन समीती के सदस्यों ने बताया कि कथा सल पर सत्य कुंडिये नव दिवसिये लक्ष्मी नरायन महायग भी होगा प्रति दिन प्राते आठ बजे से दुपहर एक बजे तक यह है यग किया जाएगा इस महायग के लिए कथा सल पर कलात्मक रूप से यग कुटिया का न यात्रा का आयोजन किया जा रहा है वहीं जिसमें लगभग 6,000 लोग शामिल होंगे इसमें 3,000 महिलाएं कलश धारन किये पूरे खुरसी पार शेत्रकर भ्रमन करेंगे कलश यात्रा का शुभारम जोन एक अनुमान मंदिर से होते हुए जोन तीन सुभाश मार्केट होते चोंकी पहुंचेगे कलश यात्रा में महराश्री की बैंड पार्टी शामिल होगी जिसमें महिलाएं वंपुरिश दोनों ही कलाकार अपनी प्रस्तूती देंगे इसके अलावा उडिसा की धमाल पार्टी भी इसमें शामिल होगी साधी साथ तीरूपती बालाजी के एक वादेकलाकार भी यात्रा में शामिल होंगे दुर्ग बिलाई से राजेंद्र गाडे सुनील सोनी की रिपोर्ट जो दोफाय थीन बजे से साम शेबे तक संत जी का जो कारकर में प्रती दिन होगा इसमें विलाई दुर्ग की सम्मानी जन्ता को मैं आदर को कामन्तिर करता हूँ आया आप सब हमारे जो संतार है उनका स्री राम कतक आयोजन जो रखा गया इसमें आप सभी दालू सहिभागी बने और इसकार कर्म का आयोजन में आप सभी की उपस्कती अनिवार है एक पनाओ पर चाहुटा हूँ चर्णा केष्वर्डू श्री राम नल्मस्तव समिती प्रदेश उपाद्येट को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइप शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद